जहिन बच्चो, बच्चो मैं अजय कुमार वारण सी उत्तर प्रतेश से आपके अपने चैनल लॉस्टिशन पर स्वागत करता हूँ बच्चो इस समय मैं आपको राष्टी आएम युकता ताज शादविती परिक्षा यानि कि नैशनल मेंस का मिरिट एक्जामनेशन की त्यारी करा रहा हूँ और बच्चो काफी डेट सारी वीडियो मैंने बना रखे हैं जैसे आप जानते हैं बच्चो की कई सभी राज्यों में परिक्षाएं होने जा रही हैं जैसे माराष्टा में है 10 दिसंबर को, यूपी में है 5 नॉमबर को, 36 गड़ में 10 को, बिहार, राजस्तान, हर्याना सभी ये बच्चो नॉमबर दिसंबर में आयोईत होने जा रही हैं चाहें ओडिसा हो, उत्राखंड हो, चाहें वेस्ट पेंगौल हो, या हर्याना हो तो बच्चो ये जो टॉपिक है काफी महत्पुन है और मैंने अल्री कई कोश्चन को बताया है ये सभी राज्यों का बच्चो से ले बसा, जैसे मैं बार बार बताता हूँ आपके सामने भी दिख रहा है, समान मांसे की योगता 90 प्रशन आप अपने राज्य का भी देख सकते हैं से ले बस उसमें हर एक दोनों में ये चीजे सेम रहती हैं सैट और मैट के 90-90 प्रशन आते हैं तो बच्चो मैंने आपको कुछ कोश्चन बता दिये थे और ये जो कुछ टिपिकल कोश्चन आइं कि इन प्रशन को कैसे हल करें आई आज की वीडियो हम लोग इसको समझते हैं बच्चो इसके पहले बताना चाहूंगा एक वाटसेप ग्रूप बना हूँ है डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाए कि लगए 6,000 से ज़्यादा बच्चे अलड़ी जुड़े हैं तो आप भी जुड़ के फ्री तियारी कर सकते हैं इसमें मैं मोडल पेपर भी आपको अपलब्द कराऊंगा ठीक है और दूसरी बात ये कि बच्चो प्लेलिस ज़रूड देखिए कई बच्चे पुराने मैं सॉल्ड पेपर भी दिखा रहा हूँ कि आपको कैसे करना है सबसे पहले अल्फाबेट वाले जो भी प्रशना है आपको A से लेकर M तक और N से लेकर Z तक इस तरह से अपोजिट लिख लेना है यही एक्जामनेशन टेपर में पीछे की तरफ आप लिख लिजेगा ठीक है और इसको देखे कैसे solve करेंगे जैसा हम देख रहे हैं बचो यहाँ पर कि यहाँ पर हमें C की value, K की value यह सब चाहिए होगी ठीक है और J की value तो यहाँ सही आप C का आप ले लेंगे फिर J की value 10 ले लेंगे जो भी alphabet है आप यहाँ से उसकी numbering उठा लेंगे क्योंकि A से Z तक आपको अपनी numbering कर लेनी है ठीक है तो यहाँ हम देखते हैं बचो ध्यान देजेगा जब भी इस तरह के सवाला है थोड़े typical होते हैं और आएंगे कैसे जब आप practice कर लेंगे ठीक है तो यहाँ हम J और R पहले उठा रहे हैं J की value 10 है R की value 18 है 28 हो गया 28 को अगर हम 2 से भाग देते हैं 14 आया तो जो भी संख्या आएगी उसमें आपको 2 प्लस कर देना है यही नियम यहाँ पर follow हो रहा है तो यह देखे 16 आ गया मतलब J R का हमने किये तो 16 आ गया यही process हमें यहाँ follow करना है C और K के लिए तो C का मान है 3 और K का है 11 भागे 2 प्लस 2 इस method को आपको याद रखना है तो यह आपको answer आजगा चेक कैसे करेंगे चेक देखें ऐसे ही करना है कि आप चीजों को करेंगे 2 से भाग देंगे 3 से भाग देंगे तो जो भी process होगा यह बच्चो time taking होता है तो कुछ सावल आपके चुटकियों में हल हो जाते हैं कुछ बच्चों समय लेते हैं तो यह आपका हो जाएगा 14 का हो जाएगा 7 7 plus 2 आपका हो जाएगा 9 तो यह देखे 9 आ गया तो इसका वाला यहां लिखा यही हम यहां पर follow करेंगे k और m के लिए k की value है आपकी 11 ठीक है और m की value है 13 ठीक है by 2 तो यह हो गया आपका 24 by 2 यानिकी 12 12 में हमने 2 जोड़ देना है तो कितना आजाएगा 14 तो यहां पर जो answer आएगा बच्चों इसका एक आजाएगा 14 तो एक answer हमें मिल गया है 14 दूसरा जो है आपका PV है ठीक है PV के लिए हम क्या करेंगे कि P की value 16 ले लेंगे फिर वैसे इसकी 22 ले लेंगे by 2 plus 2 ठीक है ठीक है तो पहले इस वाले अक का number आएगा PV का आएगा इसके बाद K1 का K1 का आएगा जैसा हमने यहां पर किया था देखे confusion के लिए इस बच्चे का देखे इसने सही किया था लेकिन गलत हो गया था क्योंकि इसने करम नहीं देखा ठीक है तो इसका जो 54 का सही answer होगा 2 तो आते भी प्रशन बच्चों गलत हो सकते हैं तो आपको alert रहना होगा उसको समझना होगा कि कैसे प्रशनों को हल करना है अगर थोड़ी सी चुक करेंगे तो प्रशन आपका गलत हो जाएगा देखे इस बच्चे का मुझे दुख हो रहा है कि आते ही हुए इसका गलत हो गया पता नहीं सेलेक्शन हुआ कि नहीं ध्यान नहीं आ रहा है मुझे इसका ठीक है कोस्चन नमबर 55 एक और रिक्वेश्ट है बच्चो आप जिस भी राज्य के हो अगर आपको कोस्चन पेपर मिलता है तो आप मेरे वाट्सेप पे जरूर जो भी बच्चे जोड़े हैं उस राज्य के मुझे वाट्सेप जरूर वेक्त चुछनों को दो तरीके से कर सकते हैं आप साफ साफ देख सकते हैं कि 6 से यह 3 नंबर डिवाइड़ है ठीक है तो दूसरा ओप्षन देखें वाई 9 ओप्षन में 9 हो गया तो यह देखें असानी से कुछी सेकंड में हो गया और दूसरा तरीका है कि आप तीनों संख्याओं का आप मौसा ले लेंगे तो मौसा लेंगे तो यही आएका मौसा लेंगे तो यही आएका मौसा लेंगे तो यही आएका इसका मौसा निकले तो यह बच्चो टाइम लेगा तो मैंने आपको दो तरीके यहां बता दिये हैं कि कैसे यह आपका उत धिशान से देखते हैं कि 916 दिया हुआ है ठीक है तो 3 का आपका स्कॉइर कितना होता है 9 वैसी 4 का 4 का स्कॉइर होता है 16 तो यह देखे 916 हो गया यही ट्रिक यहां फॉलोग हो रही है 1 का square आपका 1 ही हुआ और 5 का square आपका 25 हुआ तो 125 तो ये trick यहां काम कर रहे थी और ये इस बच्चे का भी देखे सही है 56 का 1 option इसलिए बच्चो सही है question number 56 आपको समझ में आ गया होगा ठीक है अब इसके बाद आईए next question पर बढ़े बच्चो इन प्रशनों को हल करने के लिए थोड़ा सा समय और प्रैक्टिस की जोड़त है ठीक है इसलिए देखे ये रागो प्रकाशन की बुक भी दिखाया है मैंने उस पर थमनेल में तो online भी प्लब्द है बस आप लिख देंगे अब देखे इस सवालों को करना कैसे है ये सवाल बच्चो इसमें संख्याओं को क्या कर लेना है question number 57 में संख्याओं को आपको जोड़ लेना है ठीक है तो 25 प्लस 17 कर लीजिए कितना होगा 25 और 17 हुआ 42 42 को हमें क्या करना है कि अब ये hit and run से आएगा सोचना है ये जो 6 दिया हुआ है कैसे आया तो 6 से अगर हम divide करते हैं तो हमें 7 मिल गया यानि कि 7 से हमें divide करेंगे तो ये उत्तर हमें 6 मिल जाएगा यही बच्चो यहाँ पर करना है 89 और 16 को जोड़ लीजे 105 आया और 7 से भाग दे दीजे ठीक है तो ये आजाएगा आपका 15 या ठीक है तो ये आपका option number इसलिए बच्चो 57 का option number 2 इस प्रकार से सही है तो ऐसे ही बच्चो hit and trial आपको करना पड़ेगा ये क्योंकि मैंने हल किया हुआ इसलिए मुझे पता चल रहा है और ये बच्चो sold है ठीक है इस सवाल इस तरह की सवाल भी सोचना पड़ता है आएगा कैसे जो चारो संख्याएं दी गई हैं दो दो तीन और चार आपस में गुणा कर दीजे ठीक है आपस में गुणा कर देंगे हम तो ये आपका answer आ जाएगा ठीक है वैसे ही इन संख्याएं का आपस में गुणा कर देजे तो ये आपका 2 x 4 x 2 x 2 ठीक है तो ये आपका आजाएगा answer बच्चो 48 तो इसलिए इसका देखे option number 4 सही बस गुणा करना है 3 to 6, 6, 6, 24, 24, 24 to 48 तो काफी असान था ठीक है इसके बाद देखे question number 59 इसको कैसे हल करेंगे ये बच्चों देखे जब इस तरह के प्रशन हो तो यहां cross कभी ऐसे देखे कभी ऐसे देखे कभी ऐसे देखे कभी ऐसे देखे कभी ऐसे ऐसे देखे ठीक है पांच को पांच से गुणा करेंगे प्लस 4 इंटू 3 12 करेंगे तो कितना आ जाएगा 25 और 12 आपका 37 तो इसका 37 एंसर आएगा बच्छो तो इस प्रकार से आपको सोचना है अब यह वाली प्रस्ण देखिए इसको कैसे हम हल करेंगे इन वाले प्रस्णों में बच्छो इसमें हम लोग क्या करेंगे 15 को 5 से गुणा करेंगे ठीक है और साथ में क्या करेंगे 6 को 3 से गुणा करेंगे आपस में जोड़ेंगे 15 गुणे 5 और 6 और 3 को गुणा करेंगे आपस में जोड़ेंगे यही चीज हमें यहाँ पर करनी है जो यह बीच वाला प्रस्ण आ रह कितना आगया आपका 89 इसलिए इसका बच्चो 89 एंसर आएगा इस अधार पर अब यह वाला प्रशन बच्चो आज का आखरी है इसके बाद हम लोग next series के प्रशन को देखेंगे question number 61 यहाँ पर देखे 6 plus 7 into 5 करेंगे 6 plus 7 ठीक है 6 plus 7 into 5 ठीक है इसको हमें करना है इसी method को follow करेंगे तो यह उत्तर आपका आजाएगा ठीक है तो इसमें हमें जो दिया हुआ है कि जो answer आना है आपका question number 61 का हमें देखेंगे यहाँ पर क्या करना है 9 से गुणा करना है ध्यान देजेगा हमें 9 से गुणा करना है ठीक है तो यहाँ पर क्या संख्या होगी कि 5 मतलब की 45 आजएगा भई 9 पचे 45 नाइन फाइस और 45 वहता है यहाँ जरूर क्या होगा 1 होगा ठीक है तो यह 1 प्लस 4 होगा ठीक है तो यही series बच्चो इस तरह से हम हल करेंगे तो question number 61 का जो answer है बच्चो इसलिए 4 सही है तो आज का वीडियो कैसा लगा जरूर बताएगा और इस तरह के प्रश्णों को बताना है तो comment section में जरूर लिखेगा ठीक है आगे भी दे नहीं करेंगे तो